हेलो बच्चों, आज हम देखने वाले हैं कक्षा पाँचवीं की हिंदी, पाठ पाँच, पहचान हमारी भाग एक। तो इसमें हम देखने वाले हैं इसका प्रश्न उत्तर, ठीक है? चलिए एक एक करके देखते हैं। ये तो मैंने आपको पढ़ाया है, ठीक है? देखो यहाँ पे ये क्या है? छ, डफ, बछड़ा, हथेली, डमरू, फल। फिर से पढ़ा देती हूँ, उसके बाद प्रश्न उत्तर देखते हैं। ये लिखा है अदरक, अनार, दमकल, जलचर, कटहल, आकाश, घट, हाथ। ये क्या है यहाँ पे? कछुआ, शलगम, घड़ी, टमाटर, थपकी। अब यहाँ पे भी लिखा है, ये आप पढ़िए, ये मैंने पढ़ के बताया हुआ है आपको पहले भी। उसके बाद यहाँ पे देखिए, इलायची, साइकिल, पायल, चारपाई, ईद, छिपकली, सांप, ऊन, उड़न खटोला, जुगनू, उल्लू, लहसुन, खटमल, प्याऊ, जहाँ पे पानी पीने के लिए रखा रहता है, अजगर, गठरी, ढलान, चमगादड़, चटाई, मकड़ी, लड़की, ढाल, और यहाँ पे क्या है ये? <clears throat> ठप्पा, ठीक है, ये भी पढ़ लेते हैं। यह नख, उर, आम, गठन, शपथ, ऊपर, चमचम, हमदम, चकमक, चटपट, फड़क कर, आई, माई, ईरा इरा, रमा, ढाका, मामा, नाना, चाचा, आकाश, कपड़ा, दादरा, अचार, इकहरा, चारपाई, दीदी, चूरा, कुहू, चिड़िया, शिकारी, दीपिका, जामुन, नुपुर, दुरूह, कुरूप, गुटरू, शारीरिक, पिचकारी। ठीक है, अब यहाँ पे देखो एक एक करके प्रश्न उत्तर देखते हैं। निम्नलिखित शब्दों में आ की मात्रा वाले वर्ण पर वर्ण पर लगाइए। ठीक है, यहाँ पे क्या बोला है? आ की मात्रा वाले वर्ण पर, वो आपको लिखना है। ऐसे बादल, नाक, पालक, कान, तार, सब आ की मात्रा है। डाक, ठीक है, तो यहाँ पे जहाँ आपको क्या करना है, उनके शब्दों में आ की मात्रा पर वर्ण पर चिन्ह लगाना है। तो देखो यहाँ पे बा, यहाँ पे ये आ की मात्रा, ना, पा, का, ता, डा, ये सब आ की मात्रा है। निम्नलिखित चित्रों को देखकर उनके नाम लिखिए। इसका ये सब देखना है, नाम लिखना है। ठीक है, ये क्या है? ये आपको पता है क्या है? घट, पेन, कमल, शलगम, कप, नाव, घर, और ये क्या है? बतख। चलो यहाँ पे उत्तर है। पहला क्या है आपका? घड़ा, दूसरा कल, कलम, तीसरा कमल, शलगम, बतख, घर, नाव, मग। ठीक है, निम्नलिखित चित्र पहचान कर कोष्ठक में से शब्द चुनकर लिखिए, जैसे लहसुन, गुड़िया, ये सब आपको देखना है और फिर लिखना है, ठीक है। ये चित्र, तो ये क्या है, यहाँ पे आपको लिखना है गुड़िया, ठीक है। यहाँ पे लिखना है लहसुन। ये क्या है, चटाई, यहाँ पे है चटाई। यहाँ पे क्या लिखेंगे, मकड़ी, ठीक है। ये देखो ये ऐनक है, ऐनक यहाँ पे है, ऐनक। ये देखो एड़ी है, एड़ी यहाँ पे है। ये ऋषि हैं तो ऋषि इधर है। ये क्या है, ऊन, तो ऊन किधर है, इसमें ऊन ये है। उसके बाद देखो ये दर्जी, ये कृष्णा, ये बांसुरी, ये घड़ी, ठीक है, यहाँ पे है कृष्णा, दर्जी, बांसुरी, घड़ी, वो देख के आपको लिखना है। तो सबका उत्तर यहाँ पे है, पहले का ये, दूसरे का ये, तीसरे का ये, ऐसे करके सबका उत्तर लिखा हुआ है, वो तो आप देख के भी बता सकते हो। अर्थपूर्ण शब्द तैयार कीजिए। यहाँ पे ग है, अब ग यहाँ पे कुछ वर्ण दिए गए हैं, उनको मिला के आपको शब्द बनाने हैं। तो देखो यहाँ पे तो न ग नग, यहाँ पे लिखा नग। वैसे ही क्या है यहाँ पे ढ ढग, तो यहाँ पे देखो ढग। यहाँ पे देखो रा, तो राग, तो हो गया यहाँ पे राग। उसके बाद यहाँ पे देखो सा और इसको मिलाया तो साग, यहाँ पे हुआ साग, ठीक है। यहाँ पे ना और यहाँ पे ग तो नाग। यहाँ पे देखो ख और ग खग, ठीक है। यहाँ पे देखो आ ग आग, प ग पग मतलब पैर, ज ग जग मतलब संसार या दुनिया, म ग मग मतलब आपको पता ही है मग जो जग हो जिसमें पानी रखते हैं। तो यहाँ पे देखो लिखा हुआ है सब आंसर, सबका आंसर लिखा हुआ है। ये क्या है, नग है। ये क्या है, ढग है। ये राग, ये साग, ये दाग, इतना हुआ। उसके बाद क्या है, ये राग, ये है नाग, ये है खग, ये है रग। इतना समझ में आया। अब इसके आगे देखो यहाँ पे क्या दिया हुआ है। इन दिए गए, नीचे दिए गए शब्दों में से अ आ और यहाँ पे क्या है, जितना आपका अ आ इ ई में आता है, अ आ इ ई उ ऊ की मात्रा वाले शब्द छांट कर लिखिए। तो अ आ इ ई की मात्रा वाला छांट के लिखना है आपको।
तो देखो, दमकल, नख, राम, आम, शिकार, चिड़िया, शपथ, शहद, ये जितने भी है यहाँ पे सबको कौन सी मात्रा है यहाँ पे? तो देखो ये दमकल पूरा अ की मात्रा है तो यहाँ पे अ वाले में पूरा लिखना है। दमकल, नख, और इसमें जो शपथ, शहद ये आया इधर, रथ, रथ इसमें आया, ठीक है, अ से स्टार्ट हो रहा है तो अचार भी इसमें है। आ में देखिए क्या क्या आएगा, आ में राम, आम, डाक, आशा, काका, शारीरिक, ये देखो सब इधर है, इसमें से आप देख सकते हो। फिर छोटी ई में क्या है, शिकार, छोटी ई की मात्रा पता है ना पीछे से होता है, तो ये देखो सब में पीछे से है। शिकार, चिड़िया, किताब, पिचकारी, गिलास, ये सब हुआ। बड़ी ई में देखो बड़ी की मात्रा क्या होती है, आगे से मात्रा होती है, तो दीदी, दीपिका, गीता, शीतल, दीवार। उसे कुहू, उल्लू, कुरूप, उदास, कुत्ता। बड़ा ऊ का मात्रा क्या होता है, अक्षर के नीचे ऐसे होता है, तो देखो यहाँ पे चूरा, रूपा, ऊपर, ऊँट, रूठना, चूहा। तो इसमें सब एक साथ दिया हुआ है, आपको ढूंढ ढूंढ के अलग अलग जिसका जिसमें आएगा उसमें लिखना है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। सही शब्द चुनकर लिखिए। घर पर चाचा और दादा कार, तो क्या आएगा इसमें, दादा आएगा ना, चाचा और दादा आए। दूसरा पापा क्या आएगा यहाँ पे, नाक या छाता, तो छाता लाए। हम किससे सुनते हैं, कान या पाँव, तो क्या आएगा, कान, कान से सुनते हैं। खट्टा है, क्या खट्टा होता है, अचार या खीर, तो बताइए क्या होता है खट्टा, अचार, यहाँ पे आएगा अचार। अनार का रंग कैसा होता है, अनार खाया ना पोमेग्रेनेट, वो कैसा होता है उसका कलर, आप मुझे बताना कमेंट सेक्शन में, इन दोनों में से कौन सा होता है, काला या लाल, कमेंट में बताना आप। घर के बाहर दरवाजे पर ताला या काजल, क्या आएगा, ताला, है ना। रीमा के घर पर मीठे मीठे क्या बने हैं, मीठे मीठे पकवान बने हैं। भिंडी का रंग कैसा होता है, भिंडी का रंग कैसा, भिंडी लेडीज़ फिंगर कैसा होता है उसका कलर, कमेंट में बताना आप तो ज़रा। जयेश बहुत धनवान या पकवान, धनवान है मतलब अमीर है, रिच है। पानी घर, पानी पर क्या चलती है, बस या नाव, नाव चलती है तो नाव लिखना। इन सब का उत्तर इधर लिखा है, ठीक है, नीचे ये रहा पूरा। निम्नलिखित निम्नांकित चित्रों को, चित्रों और निम्नलिखित शब्दों की जोड़ियाँ मिलाइए। देखो यहाँ पे, यहाँ पे देखो अलग अलग है, यहाँ पे जैसे देखो यहाँ पे क्या क्या है, यहाँ पे ये डिबिया है, ये धनिया है, ये नीचे गिरगिट है, ये चिड़िया है, ये चींटी है, ये इमली है, ये कार है और ये क्या है, ये लकड़ी है। तो मिलाना है जो लिखा हुआ है। तो ये डिबिया कहाँ पे है? डिबिया कहाँ लिखा हुआ है? देखो यहाँ पे डिबिया। धनिया कहाँ पे है? धनिया यहाँ पे है, देखो धनिया इधर है, नीचे डिबिया इधर है, गिरगिट इधर है, चिड़िया इधर है और चींटी इधर है, लकड़ी इधर है, कार तो आपको पता ही है। तो ऐसे ही आपको ढूंढ के लिखना है, ठीक है। इसका आंसर यहाँ पे है एक दो, एक पहले नंबर पे क्या है? पहले नंबर पे डिबिया है ना, तो पहले नंबर पे डिबिया है और यहाँ पे देखो ज नंबर पे डिबिया है। तो ऐसा यहाँ पे एक साइड एक दो तीन चार लिखा हुआ है, एक, एक जगह पे ए क ख ग घ। तो देखो यहाँ पे मैंने मिलाया है, पहला को डिबिया, दूसरे को धनिया जो है उससे सबसे मिलाया है यहाँ पे, ठीक है। आप देख लो सबका आंसर यहाँ पे है। पहला पहला किससे मैच होगा? डिबिया, दूसरा धनिया। सो आई होप कि आपको समझ में आएगा। कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछिए। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दीजिए, उन्हें भी हेल्प मिल जाएगी।